आज से अगले तीन महीने तक आपको नॉन स्टॉप कबड्डी का एक्शन देखने को मिल जाएगा because शुरू हो चुका है pro kabaddi season 10 and पहला मुकाबला खेला जाएगा Gujarat Giants versus Telugu Titans के बीच में। एंड आइए इस वीडियो में हम इसी मैच के बारे में बात करते हैं, डिटेल में इस मैच का प्रीव्यू करेंगे, दोनों ही टीम्स की क्या Starting 7 होगी, दोनों ही टीम्स का Starting 7 का क्विक कंपैरिजन भी करेंगे, कौन से प्लेयर्स वॉच आउट फॉर होने वाले एंड मेरी क्या प्रिडिक्शन होने वाली है इस मैच की, वो आपको एक ही वीडियो में जानने को मिल जाएगा। तो टाइम वेस्ट नहीं करते, वीडियो के मेन टॉपिक पे आते हैं। तो मैच नंबर वन है जो यहाँ पे Gujarat Giants versus Telugu Titans के बीच में खेला जाएगा रात के आठ बजे E K A arena by Transstadia Ahmedabad से जो pro kabaddi season 10 है वो यहाँ पे शुरू होने वाला है। दोनों ही टीम्स के हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की बात की जाए तो दोनों ही टीम्स अब तक आठ बार आमना सामने आ चुकी है, जहां पे Gujarat Giants की टीम ने तेलुगु टाइटंस को सात बार हराया है एंड वहीं पे तेलुगु टाइटंस सिर्फ एक ही बार जीत पाई है Gujarat Giants के अगेंस्ट। तो Gujarat Giants का पलड़ा ओवरऑल पीकेएल में बहुत ही ज़्यादा है। लास्ट बैटल की बात की जाए तो यहाँ पे पीकेएल नाइन में जब दोनों ही टीम्स लेटेस्ट भिड़ी थी तो Gujarat Giants ने तेलुगु टाइटंस को 44-30 स्कोर से हराया था। तो ओवरऑल Gujarat Giants का आंकड़ों के हिसाब से पलड़ा भारी चल रहा है। होम टीम की Starting 7 से शुरुआत करते हैं, यानी कि Gujarat Giants की Starting 7 पे फटाफट नजर डाल लेते हो तो आप देख सकते हो ये Gujarat Giants की Starting 7 इस मुकाबले में रहने वाली है, जहां पे रेडर्स में हमें राकेश सुंगरोया देखने को मिल जाएंगे, रोहित गुलिया देखने को मिल जाएंगे, प्रतीक दहिया देखने को मिल जाएंगे। डिफेंडर्स में देखने को मिल जाएंगे सौरभ गुलिया, अरकम शेख, सोमबीर गुलिया एंड फजल अत्राचली, जहां पे सौरभ गुलिया राइट कवर के defender, Arkam Sheikh left cover के defender, Sombir Gulia right corner के defender and Fazal Atrachali left corner के डिफेंडर है। तेलुगु टाइटंस की Starting 7 की बात की जाए तो तेलुगु टाइटंस की Starting 7 भी आप देख सकते हो, जहां पे हमें रेडर्स में देखने को मिल जाएंगे पवन सहरावत, रजनीश दलाल एंड प्रफुल्ल जवारे। डिफेंडर्स में देखने को मिल जाएंगे ओमकार मोरे, परवेज भैंसवाल, शंकर गदाई एंड संदीप धुल, जहां पे ओमकार मोरे राइट कवर के defender, Parvez Bhainswal left cover के defender, Shankar Gadai right corner के डिफेंडर एंड संदीप धुल यहां पे लेफ्ट कॉर्नर के डिफेंडर है। तो संदीप धुल का एक नया एडिशन हुआ है, जहां पे तेलुगु टाइटंस की टीम ने इनको साइन किया है as a replacement for Vinay Redhu. तो ये तेलुगु टाइटंस की Starting 7 है। अब यहाँ पे दोनों टीम्स के Starting 7 को कंपेयर करें इससे पहले एक इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बताना चाहता हूँ, because एक ऐसे चैनल के बारे में आपको बताने वाला हूँ जहां पे आपको डेली कबड्डी के मैच प्रेडिक्शन देखने को मिल जाएंगे, फैंटेसी टीम्स देखने को मिल जाएंगे। मैं बात कर रहा हूँ क्रिकेट गली फैंटेसी चैनल के बारे में। यहाँ पे आपको डेली कबड्डी के मैच प्रेडिक्शन देखने को मिल जाएंगे। एंड अभी रिसेंटली जो क्रिकेट के बड़े इवेंट हुए हैं लाइक एशिया कप हो गया, क्रिकेट वर्ल्ड कप हो गया, आईपीएल हो गया, इनका जो एक्यूरेसी है बहुत ही कमाल का था, यानी कि ज़्यादातर मैचेस के जो प्रेडिक्शन थे वो यहाँ पे बिल्कुल एक्यूरेट जा रहे थे। जहाँ पे जो छोटी छोटी टीम से जो बोलते हैं फेवरेट नहीं हो रही है, क्रिकेट गली ने प्रेडिक्ट किया कि ये टीम जीतेगी एंड सच में वही टीम जीती। फैंटेसी टीम्स भी देखने को मिल जाएगा एंड उनकी जो ऑडियंस है उन्होंने रिक्वेस्ट किया था कि कबड्डी को भी कवर करे एंड अच्छी खबर यह है कि pro kabaddi भी आपको क्रिकेट गली फैंटेसी में देखने को मिल जाएगी, जहां पे आपको डेली टीम्स एंड साथ ही साथ यहाँ पे प्रेडिक्शन देखने को मिल जाएगा। टेंशन लेने वाली बात नहीं है, हमारा ही चैनल है एंड आप ट्रस्ट कर सकते हो, तो फटाफट जाके आप चेकआउट कीजिए टेलीग्राम चैनल को, क्रिकेट गली फैंटेसी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे देने वाला हूँ, आप उस पर क्लिक कीजिए एंड ज्वाइन कर लीजिए एंड आप खुद देखिए जो मैच के प्रेडिक्शन है वो कितने एक्यूरेट जाते हैं एंड फैंटेसी टीम्स भी आप ट्राई कर सकते हो। अब दोनों टीम्स के Starting 7 को कंपेयर कर लेते हैं तो दोनों ही टीम्स की Starting 7 आप अपने स्क्रीन पे देख ही सकते हो। फटाफट बात कर लेते हैं। दोनों टीम्स के रेडर्स की बात की जाए तो Gujarat Giants के रेडर्स राकेश सुंगरोया है, रोहित गुलिया है, प्रतीक दहिया है एंड वहीं पे तेलुगु टाइटंस के रेडर्स पवन सहरावत, रजनीश दलाल एंड प्रफुल्ल जवारे है। राकेश यहाँ पे अच्छे फॉर्म में थे, रोहित गुलिया भी पिछले सीजन पटना पायरेट से बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिखाए थे, प्रतीक दहिया अपने डेब्यू सीजन में काफ़ी अच्छा खेले। वहीं पे तेलुगु टाइटंस की टीम की तरफ से पवन पहले मैच में चोटिल हो गए थे जिसके कारण नहीं खेल पाए, लेकिन काबिलियत रखते कि अच्छा परफॉर्मेंस दिखाए के रजनीश भी उसी टाइप के रेडर है एंड प्रफुल्ल जवारे जो डेब्यू करने वाले, इनको तेलुगु टाइटंस की टीम ने साइन किया था एज ए एनवाईपी, तो इन पे भी उम्मीदें ज़्यादा रहने वाली है। तो मैं ये कह सकता हूँ कि दोनों ही टीम्स का जो रेडिंग लाइनअप है वो यहाँ पे बिल्कुल बराबरी का चल रहा है एंड ये कह सकते हैं कि दोनों ही टीम्स बराबर है, ये टीम भी स्ट्रांग नहीं है, ये टीम भी ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है। रेडिंग लाइनअप की बात की जाए, डिफेंडर्स की कंपैरिजन कर लिया जाए तो कवर डिफेंडर्स में Gujarat Giants के cover defenders Saurabh Gulia and Arkam Sheikh है एंड वहीं पे तेलुगु टाइटंस के डिफेंडर्स कवर में ओमकार मोरे एंड परवेज भैंसवाल है। सौरभ गुलिया पिछले सीजन अच्छा खेले थे, 35 पॉइंट स्कोर किए थे। वहीं पे अरकम शेख ने 22 मैच में 40 पॉइंट स्कोर किए थे। वहीं पे तेलुगु टाइटंस की बात की जाए तो ओमकार मोरे डेब्यू करने वाले एंड परवेज भैंसवाल तो अच्छे फॉर्म में है ही, 21 मैच में 58 पॉइंट स्कोर किए थे। ध्यान देने वाली बात यह है कि यहाँ पे हम दोनों ही कवर्स की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे ओमकार मोरे कैसा परफॉर्मेंस दिखाएंगे ये नहीं जानते हैं, जिसके कारण मुझे लगता है कि कवर डिफेंस में Gujarat Giants का थोड़ा स्लाइटली ज़्यादा स्ट्रॉन्ग देखने को मिल रहा है। कॉर्नर डिफेंडर्स की बात की जाए तो Gujarat Giants के corner defender Sombir Gulia and Fazal Atrachali। Sombir and Fazal का डुओ अगेन हमें देखने को मिलेगा। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, because Pune की टीम से लास्ट सीजन दोनों साथ में खेले थे एंड इस बार भी आ, खेल रहे, दोनों ही अच्छे फॉर्म में है, तो ये थोड़ा एडवांटेज बनता है। एंड वहीं पे तेलुगु टाइटंस के corner duo Shankar Gadai and Sandeep Dhul रहने वाले, तो संदीप धुल को साइन किया था जो ऑक्शन में अनसोल्ड गए थे एंड शंकर गदाई भी डिसेंट सा परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं। तो ओवरऑल मुझे लगता है कि कॉर्नर डिफेंडर्स में Gujarat Giants का जो कॉर्नर डिफेंस है वो यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग है। तो ओवरऑल कंपैरिजन करने के बाद तीन पॉइंट जाते हैं गुजरात के पास, एक पॉइंट जाता है तेलुगु टाइटंस के पास। तो ये जो कंपैरिजन में Gujarat Giants का ओवरऑल जो स्टार्टिंग लाइनअप है वो यहाँ पे ज़्यादा स्ट्रांग दिख रहा है। अब यहाँ पे बात करते हैं players to watch out for के बारे में, कौन से प्लेयर्स पे ज्यादा नजरें रहने वाली दोनों टीम से। तेलुगु टाइटंस की बात की जाए तो मुझे लगता है कि पवन सहरावत एक ऐसे खिलाड़ी है जहां पे सबकी नजरें इन पे रहने वाली है। देखा जाए तो पवन सहरावत पिछले सीजन गुजरात के खिलाफ ही खेल रहे थे, इंजर्ड हो गए थे एंड पूरे सीजन के लिए रूल आउट हो गए एंड उम्मीद करते हैं कि इस बार Gujarat Giants के अगेंस्ट अच्छे से खेल पाए एंड ऐसा कुछ देखने को दोबारा ना मिले। तो पवन सहरावत मुझे लगता है कि इस मैच में बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस दिखाए गए। एंड वहीं पे Gujarat Giants की टीम से player to watch out for की बात की जाए तो मुझे लगता है कि प्रतीक दहिया पे नजरें रहने वाली है। अपने डेब्यू सीजन में 19 मैचेस में 183 पॉइंट स्कोर करना एक बहुत बड़ी बात है। तो इनका जो फॉर्म था सीजन अपने डेब्यू में, मुझे लगता है कि इस मैच में भी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाए गए। अब मैं अपने कुछ प्रेडिक्शन के बारे में बात कर लेता हूँ। वैसे तो आ, कुछ एक्यूरेट मेरे प्रेडिक्शन जाते नहीं है, लेकिन मेरे प्रेडिक्शन की बात की जाए तो मुझे लगता है कि पवन सहरावत इस मुकाबले में 1000 रेड पॉइंट्स कंप्लीट कर लेंगे। तेरह रेड पॉइंट्स दूर है तो मुझे लगता है कि ये प्रिडिक्शन कहना आसान है कि आराम से तेरह पॉइंट स्कोर करके एक हज़ार रेड पॉइंट कंप्लीट कर लेंगे। दूसरा प्रिडिक्शन की बात की जाए तो मुझे लगता है कि परवेज भैंसवाल और फजल अतराचली में से कोई एक डिफेंडर यहाँ पे चार या फिर चार से ज्यादा टैकल पॉइंट्स लेगा, यानी कि हाई फाई स्कोर कर सकता है। मुझे लगता है कि इन दोनों में से कोई एक स्कोर करेगा। एंड तीसरा की बात की जाए तो मुझे लगता है कि Gujarat Giants की team slightly on paper strong दिख रही है, तो मैं Gujarat Giants के साथ जाना चाहूंगा। अब ये मेरा प्रिडिक्शन है, वैसे तो मैं ऑन पेपर के बेसिस पे बोल रहा हूँ। अगर आपको एक्यूरेट जानना है तो मैंने आपको बताया क्रिकेट गली फैंटेसी पे आपको देखने को मिल जाएगा कि कौन सी टीम ज़्यादा मतलब कि कौन सी टीम जीत सकती है। अब आपको क्या लगता है कौन सी टीम मुकाबला जीतेगी, तेलुगु टाइटंस जीतेगी या फिर Gujarat Giants जीतेगी? अगर आपको लगता है कि तेलुगु टाइटंस की टीम जीतेगी तो आप कमेंट सेक्शन में येलो हार्ट इमोजी स्पैम कर दीजिए। एंड अगर आपको लगता है कि Gujarat Giants की टीम जीतेगी तो आप रेड हार्ट को स्पैम कर सकते हो। एंड मैच नंबर टू जो यूपी योद्धास वर्सेस यू मुंबा के बीच में खेला जाएगा, वो वाला मैच का प्रीव्यू नहीं देखा है तो आप लेफ्ट साइड पे क्लिक करके देख सकते हो। एंड PKL 10 कहाँ पे लाइव आने वाला है, लाइव स्ट्रीमिंग के डिटेल्स भी मैंने बता दिए, वो देखने के लिए आप राइट साइड पे क्लिक करके देख सकते हो। तब तक मैं मिलता हूँ ऐसे एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thanks for watching.